Brought to you by American Pistachios.
आस्था और तर्क ठीक ठीक कहाँ मिलते हैं और कहाँ मुठभेड़ करते हैं। एक नागरिक के तौर पर ये मेरी आस्था और श्रद्धा हो सकती है कि मैं इतिहास के एक पुरुष को chhatrapati shivaji maharaj कहूँ, व्यक्तिगत जीवन में, सार्वजनिक जीवन में। और तर्क एक पत्रकार के तौर पर हमें यह सिखाया गया है कि वर्तमान या अतीत के किसी भी व्यक्ति का नाम लेते समय उनकी उपाधियों के फेर में नहीं पड़ना है। आपको कहना है चंद्रगुप्त मौर्य, आपको कहना है पुष्यमित्र शुंग, आपको कहना है कनिष्क, आपको कहना है हर्षवर्धन, आपको कहना है मोहम्मद गोरी, आपको कहना है गजनी, आपको कहना है अकबर, आपको कहना है aurangzeb और आपको कहना है शिवाजी। ये फेहरिस्त लंबी है, ये बहस लंबी है। आप मोहनदास करमचंद गांधी कह सकते हैं, आप भीमराव अंबेडकर कह सकते हैं, आप और आगे बढ़कर अटल बिहारी वाजपेयी कह सकते हैं, मनमोहन सिंह कह सकते हैं, क्योंकि यही कायदा तय हुआ है समाचार बांचने का। ये आस्था और तर्क की बात इसलिए है क्योंकि आज के लल्लन टॉप शो में हम विस्तार से मुगल बादशाह aurangzeb और chhatrapati shivaji maharaj, इन दोनों के वर्सेस की जो लड़ाई है महाराष्ट्र में, उस पर बात करने जा रहे हैं। कैसे सोशल मीडिया की एक पोस्ट लॉ एंड ऑर्डर का सबब बन जाती है, कोल्हापुर में कानून व्यवस्था बिगड़ जाती है, महाराष्ट्र की सभी राजनीतिक पार्टियां बयान देती हैं और इन सबसे इतर एक जातीय अस्मिता की राजनीति खदबदाने लगती है और काम बढ़ जाता है इतिहासकारों का कि ये aurangzeb के नाम को लेकर 3 सदियां बीतने के बाद भी बवाल थम क्यों नहीं रहा। बाबर, जिसके नाम से यहाँ पर एक मुगल सल्तनत शुरू हुई, एक मुगल दौर शुरू हुआ, उसके पोते का पोता, जिसके दौर में मुगलिया सल्तनत सबसे ज़्यादा बड़ी थी, वो कितना क्रूर था, कितना खूंखार था, कितनी किंवदंतियां और कितनी कहानियां जुड़ी हैं और क्यों वो मध्यकाल के सबसे बड़े खलनायक के तौर पर पेश किया जाता है। और इन सब के बरक्स शिवाजी, महाराष्ट्र से आने वाला वो नायक जिसने प्रतिरोध की संस्कृति रची, क्यों वो आज की तारीख में न सिर्फ महाराष्ट्र बल्कि देश भर में राष्ट्रवादियों के लिए अस्मिता का एक बड़ा प्रतीक बन गए हैं। उनका राजकाज कैसा था, उनके सुधार कैसे थे और क्यों वो लेजेंड्स का हिस्सा हैं और क्यों वो एक बड़ी जाति अस्मिता की पहचान है। इन सब के बारे में विस्तार से बात करेंगे। नमस्कार, सौरभ द्विवेदी नाम है हमारा और आप देखना शुरू कर चुके हैं लल्लन टॉप शो।
सबसे पहले समझते हैं कि विवाद क्या है। कोल्हापुर महाराष्ट्र के दक्षिणी भाग में पंचगंगा नदी के तट पर बसा एक जिला। मुंबई से दक्षिण में 373 किलोमीटर और पुणे से दक्षिण में 228 किलोमीटर की दूरी पर स्थित। आम बोलचाल में कोल्हापुर का जिक्र यहाँ बनने वाली चप्पलों की वजह से आता है। यहाँ पर माता महालक्ष्मी का एक बहुत खूबसूरत और पुराना मंदिर भी है। इसके अलावा अखाड़े और संगीत की विशाल परंपरा भी है और राजशाही की भी। अब यहाँ हुआ ये कि 6 जून को दो नाबालिग युवकों ने aurangzeb की तारीफ वाला Instagram का स्टेटस शेयर किया। स्टेटस वायरल हो गया। इस पर हिंदूवादी संगठनों ने आपत्ति जताई। इसके बाद पुलिस ने स्टेटस लगाने वाले युवकों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली। अगले दिन यानी 7 जून को हिंदूवादी संगठनों ने कोल्हापुर बंद का ऐलान किया। आज सुबह 10 बजे के करीब हिंदू संगठनों के कार्यकर्ता chhatrapati shivaji maharaj चौक पर इकट्ठा हुए। इन लोगों की मांग थी कि aurangzeb की तारीफ में स्टेटस लगाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। स्थानीय मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कुछ कार्यकर्ताओं ने पत्थरबाजी और तोड़फोड़ भी शुरू कर दी। कई दुकानों और वाहनों में तोड़फोड़ की गई, जिसके बाद पुलिस ने हालात को नियंत्रित करने के लिए लाठीचार्ज किया, आंसू गैस के गोले छोड़े। फिलहाल मौके पर भारी संख्या में पुलिस फोर्स तैनात है। शांति बनाए रखने के लिए पुलिस की टीमें गश्त कर रही हैं। कोल्हापुर के एसपी महेंद्र पंडित ने बताया कि अब तक 20 प्रदर्शनकारियों को हिरासत में लिया गया है, 6 को गिरफ्तार किया गया है। उपद्रवियों पर दंगा, सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाने, सरकारी कर्मचारी पर हमले की धाराओं में मुकदमा दर्ज हुआ। हालात नियंत्रण में हैं, ऐसा पुलिस कप्तान का कहना है। कोल्हापुर की घटना पर हो रही राजनीतिक बयानबाजी पर आएंगे, लेकिन उससे पहले चलते हैं अहमदनगर, जिसका नाम बदलकर अहिल्याबाई नगर करने की घोषणा की जा चुकी है। अभी आधिकारिक नोटिफिकेशन आना बाकी है। कोल्हापुर से करीब 300 किलोमीटर दूर स्थित इस जिले में 2 दिन पहले ही aurangzeb का पोस्टर लहराने की घटना सामने आई। 4 जून की रात फकीरवाड़ा इलाके में एक दरगाह के पास उर्स जुलूस निकाला जा रहा था। इस दौरान AIMIM के जिलाध्यक्ष और उनके कुछ साथियों ने aurangzeb की तस्वीर लहरानी शुरू करी। अगले दिन इस घटना पर प्रतिक्रिया देते हुए उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि अगर राज्य में कोई aurangzeb का पोस्टर लहराता है तो इसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। aurangzeb का पोस्टर लहराने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। इस देश और राज्य में हमारे पूज्य chhatrapati shivaji maharaj और छत्रपति संभाजी महाराज हैं। विपक्षी दलों की ओर से भी इस घटना पर प्रतिक्रिया आई। एनसीपी की राज्य इकाई के अध्यक्ष जयंत पाटिल ने कहा कि राज्य सरकार को कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए उचित कदम उठाने चाहिए। वहीं शिवसेना उद्धव गुट ने कहा, राज्य सरकार दावे बड़े बड़े करती है, लेकिन इस तरह की घटनाओं के सामने आने पर सख्त कार्रवाई करने में विफल रहती है। राजनीतिक बयानबाजी शुरू हुई तो पुलिस ने 4 लोगों के खिलाफ एक समुदाय को दूसरे समुदाय के खिलाफ अपराध के लिए उकसाने, धार्मिक भावनाओं को आहत करने की धाराओं में केस दर्ज किया और आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। यानी कोल्हापुर में aurangzeb को लेकर शुरू हुआ विवाद पहला नहीं था, इससे पहले अहमदनगर में भी इस तरह की घटना हो चुकी थी। एक के बाद एक लगातार मामले आए तो विपक्षी दलों ने सरकार पर निशाना साधा। एनसीपी नेता अजित पवार ने कहा, chhatrapati shivaji maharaj के राज्याभिषेक की 350वीं बरसी पर युवा aurangzeb का स्टेटस और पोस्टर क्यों लगा रहे हैं, ये बड़ा सवाल है।
aurangzeb का ये फोटो जो दिखाया, वो दिखाने की कोई जरूरत ही नहीं है, ये गलत है।
अपने महाराष्ट्र में ऐसा कैसा हो सकता है? उसके बारे में वहाँ की जो पुलिस डिपार्टमेंट है, उसके ऑफिसर्स है, उन्होंने ये तुरंत वो रुकवाना चाहिए था, इमीडिएट। क्योंकि क्या हुआ इसमें, वो दिखाने के बाद फिर वायरल हो जाता है, फिर चर्चा हो जाती है, फिर एक दूसरे के ऊपर एलिगेशन हो जाते हैं। ये होना ही नहीं चाहिए।
शिवसेना उद्धव गुट के नेता अनिल परब ने कहा कि ये राजनीतिक साजिश भी हो सकती है, इसकी निष्पक्ष जांच होनी चाहिए।
एंटी सोशल एलिमेंट हो सकते हैं, इसके पीछे कोई राजनीति हो सकती है, कोई हो सकती है, कोई भी चीज हो सकती है।
पॉलिटिकल कंस्पिरेसी भी आप देख रहे हैं,
जब तक पुलिस इसको सही ढंग से ढूंढती नहीं है तब तक कहना मुश्किल है, लेकिन हमारा कहना ऐसा है कि पुलिस ने इसको सही ढंग से देखना चाहिए।
हालांकि एनसीपी सांसद सुप्रिया सुले ने राज्य के गृह मंत्री देवेंद्र फडणवीस पर निशाना साधते हुए कहा कि ये सीधे सीधे इंटेलिजेंस फेल्योर है। दूसरी तरफ मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने कानून व्यवस्था का उल्लंघन करने वालों पर कड़ी कार्रवाई की बात कही। फडणवीस ने कहा, अचानक से महाराष्ट्र में औरंगजेब की कुछ औलादें पैदा हो गई, हम इनको ढूंढ निकालेंगे।
महाराष्ट्र में अचानक कुछ जिलों में औरंगजेब की औलादें पैदा हुई है, जो औरंगजेब का फोटो दिखाते हैं, औरंगजेब का स्टेटस रखते हैं और इसके कारण एक दुर्भावना समाज में पैदा हो रही है और इसके कारण एक तनाव भी निर्माण हो रहा है।
आपने नेताओं को सुना, अब चलते हैं जानकारों की ओर और समझते हैं कि अचानक से औरंगजेब महाराष्ट्र की राजनीति के केंद्र में कैसे आ गए और औरंगजेब की तस्वीर लहराना या तारीफ करना कानून व्यवस्था का प्रश्न क्यों बन गया।
मुझे लगता है कि औरंगाबाद जो शहर है उसका नाम बदलकर छत्रपति संभाजी नगर कर दिया गया, तब से धीरे धीरे ये शुरू हो गया। और सिर्फ औरंगजेब के नाम को लेकर नहीं है, पिछले कुछ दिनों में अगर हम नजर डालें तो पिछले 4 महीने में ये इस तरीके की चौथी या पांचवी घटना है कि अलग अलग जगह पर किसी न किसी मुद्दे को लेकर धर्म के नाम पर दो समाजों के बीच में इस तरीके से चीजें होना, ये पिछले 4-5 महीने में कई बार देखा गया। आज शरद पवार ने उसको लेकर सीधे आरोप लगाया हुआ है कि सरकार जानबूझकर इस तरीके की घटनाओं को पुश कर रही है, उसको तवज्जो दे रही है और इस तरह की घटनाएं हो इस तरफ से कार्रवाई भी कर रही है। तो उनका ये मानना है कि सरकार की तरफ से सरकारी पार्टियां इसको फुसला रही है कि इस तरीके का माहौल महाराष्ट्र में बने और जिसका फायदा शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी को हो, इस तरीके का आरोप भी उनकी तरफ से लगाया गया है। कुल मिलाकर इस तरीके की घटनाओं की वजह से अगर माहौल बिगड़ जाता है तो एक ध्रुवीकरण वोटर्स का भी हो सकता है। ये बात खुलकर उसके सामने कई बार आ चुकी है। हमने देखा कि यूपी में भी मुजफ्फरनगर में जो दंगे हुए उसके बाद वहां पर जो पोलराइजेशन हुआ उसके बाद क्या हुआ वो भी हमने देखा है। मुंबई जैसे शहर में 1993 में जो दंगे हुए थे उसके बाद मुंबई शहर में भी इस तरीके से वोटों का पोलराइजेशन हुआ था। तो कुल मिलाकर क्या उसके वजह से ये माहौल किया जा रहा है?
अगर कोई आपत्ति दर्शाने वाली पोस्ट करता है तो उसको लेकर कार्रवाई करना ये बात अलग है, लेकिन उसके बाद उस पर मोर्चा निकालकर क्या माहौल खराब करना, ये बात सामने नजर आ रही है। उस पर भी कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि सरकार को विचार करना पड़ेगा।
ताजमहल के बगल में मुगलों से जुड़ा एक म्यूजियम बन रहा है। सितंबर 2020 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस म्यूजियम का नाम chhatrapati shivaji maharaj के नाम पर रखने का ऐलान किया। कहा कि मुगल हमारे नायक नहीं हो सकते, शिवाजी हमारे राष्ट्रवाद की पहचान है। इसी लहजे की बात आज देवेंद्र फडणवीस भी कर रहे हैं। यानी एक बाइनरी है, औरंगजेब बनाम शिवाजी। मुगलों और मराठों के बीच कई छोटी बड़ी लड़ाइयां लड़ी गई। दोनों ने जीत का जश्न मनाया और हार का शोक भी। इन सबके बीच समझौता और कूटनीति का खेल भी चलता रहा। शिवाजी एक ऐसी दुनिया में थे जहां पर फारसी जबान का दरबारों में बोलबाला था। दिल्ली पर मुगल काबिज थे। उनकी मां जीजाबाई का परिवार मुगलों के खेमे में था और पिता बीजापुर के जनरल शाहजी भोसले ने भी एक वक्त मुगलों के अधीन काम किया था। पिता को ही कैद किए जाने के बाद शिवाजी ने औरंगजेब के खिलाफ मोर्चा खोला, भगवा परचम तले समर्थन जुटाया, अपनी सेना तैयार की और औरंगजेब के शासन का सबसे बड़ा विद्रोह किया। यहां तक कि जब शिवाजी ने खुद को संप्रभु घोषित किया और छत्रपति की उपाधि ले ली तो औरंगजेब के लिए वो अराजकता पैदा करने वाले कुछ इतिहासकारों के मुताबिक, जो औरंगजेब की दृष्टि से उस समय के रेफरेंस को लिख रहे थे और औरंगजेब को लगता था शुरुआती दौर में कि एक पहाड़ी चूहा भर हैं, एक बड़ी समस्या, एक बड़ा प्रतिरोध बनकर सामने आए। शिवाजी और औरंगजेब के संबंधों को समझने के लिए हमें कुछ घटनाओं पर नजर डालना जरूरी है। 1663 में शिवाजी महाराज ने शाइस्ता खां पर पूना के लाल महल में हमला किया। 1664 में सूरत पर हमला। इन दो घटनाओं से औरंगजेब बौखला गया। उसने राजा जयसिंह को शिवाजी पर हमला करने के लिए भेजा। जयसिंह ने मराठों के कई किलों पर कब्जा कर लिया। 1665 में जयसिंह और शिवाजी के बीच संधि हुई, जिसे पुरंदर की संधि के नाम से जाना जाता है। संधि के हिसाब से शिवाजी को अपने 23 किले मुगलों को सौंपने पड़े। शिवाजी के कहने पर संधि में एक खास बिंदु भी जुड़वाया गया कि शिवाजी मुगलों की तरफ से लड़ने को बाध्य नहीं थे, ना ही उन्हें मुगल दरबार में पेश होने के लिए मजबूर किया जा सकता था। लेकिन इसके बावजूद औरंगजेब शिवाजी को यह मनवाना चाहता था कि वह मुगलों के अधीन है, इसलिए 1666 में उसने शिवाजी को आगरा आने का बुलावा भेजा। शिवाजी महाराज ने इससे इनकार कर दिया तो औरंगजेब ने खत भेजकर कहा, आपको बतौर शाही सम्मान आगरे का न्योता दिया जाता है, मन में बिना कोई संकोच रखे आप यहाँ आए। 9 मई 1666 को शिवाजी आगरा पहुंचे। 12 मई को शिवाजी औरंगजेब के दरबार में पहुंचे। औरंगजेब ने शिवाजी को दरबार में पीछे खड़ा करवा दिया, तीसरे दर्जे के मनसबदारों के साथ अपमान किया। बाद में उन्हें आगरे से बाहर जयपुर सराय में नजरबंद करा दिया गया। शिवाजी को इसका अंदेशा पहले से था, इसीलिए उन्होंने ऐसे दर्शाया जैसे कि वो बहुत खुश हैं। औरंगजेब उनकी तरफ से आश्वस्त हो गया कि वो आगरे में ही बने रहेंगे। अगले कुछ दिनों में शिवाजी की तबीयत खराब हुई। मुगल हकीमों से उनकी दवा दारू का इंतजाम करवाया गया। इस दौरान शिवाजी अपने बिस्तर पर ही लेटे रहते। उनकी सलामती के लिए रोज सराय से साधुओं को मिठाई और फलों की टोकरियां भेजी जाती। कई हफ्ते ऐसा चला और 19 अगस्त 1666 के दिन शिवाजी इन्हीं टोकरियों में छिपकर बाहर निकल गए और वापस राजगढ़ पहुंच गए।
शिवाजी और aurangzeb के बीच तनाव और इस तनाव के केंद्र में महाराष्ट्र कैसे इन्हें डिफाइन करता है, ये समझने के लिए हमने बात की मराठी इतिहास की समझ रखने वालों से।
Chhatrapati shivaji maharaj और aurangzeb ये दोनों महाराष्ट्र के इतिहास के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं। 17वीं सदी से लेकर के आज 21वीं सदी तक इन दोनों को लेकर महाराष्ट्र और मराठी लोगों की अपनी पहचान जुड़ी हुई है। chhatrapati shivaji maharaj ने अपनी खुद की मुद्रा में लिखा था, जो सिक्का लगाते हैं, कि ये सिक्का भले के लिए काम करेगा, मुद्रा भद्राय राजते। तो उन्होंने ये कभी नहीं कहा कि मैं किसी एक धर्म, जाति या इलाके के लोगों के लिए राज कर रहा हूँ। और इनके बिल्कुल विपरीत aurangzeb थे, जिनके कार्यकाल से मुगल साम्राज्य की हम सब जानते हैं ताकत कम होती जाती है और उनके बाद तो उसका विनाश ही हो जाता है। तो जाहिर है कि इसके कई कारण रहे होंगे, इतना बड़ा साम्राज्य यूं ही खत्म नहीं हो जाता। तो 17वीं सदी में aurangzeb ने दक्खन की जो सल्तनतें थी उनको खत्म करने का निश्चय किया था और उस इरादे से उन्होंने यहाँ पुरजोर कोशिशें की। दक्खन में कुतुब शाही और आदिल शाही जैसी सल्तनतें खत्म हो भी गई, मगर लाख कोशिशों के बावजूद chhatrapati shivaji maharaj ने जिसकी नींव रखी थी वो मराठा साम्राज्य खत्म नहीं हुआ। यहाँ तक कि chhatrapati shivaji maharaj के बाद स्वराज की धरोहर संभालने वाले छत्रपति संभाजी महाराज की aurangzeb ने निर्मम हत्या भी करवाई। इन हालात की वजह से मराठी मुल्क में aurangzeb को हमेशा ही एक खलनायक के रूप में देखा गया है और वो बराबर ही चीज है। मगर हमने ये समझने की गलती नहीं करनी चाहिए कि aurangzeb सिर्फ हिंदुओं के लिए खलनायक रहा है या सिर्फ शिवाजी महाराज सिर्फ हिंदुओं के लिए नायक रहे हैं। ऐसी गलती जो करते हैं वे इतिहास को धर्म के चश्मे से देखने की गलती करते हैं या फिर वो करवाना चाहते हैं। शिवाजी महाराज अपने कारोबार में सभी जाति धर्मों का सम्मान रखते थे तथा उनके यहाँ सभी धर्म जातियों के लोग काम भी करते थे। और aurangzeb भी सिर्फ हिंदुओं के लिए खलनायक नहीं है, उनकी वजह से यहाँ की जो दखनी सल्तनतें बर्बाद हुई वो महज राजकीय हादसा नहीं था। जैसे हम जानते हैं एक सल्तनत जब मिट जाती है तो उनके साथ साथ उनके यहाँ काम करने वाले कवि, लेखक, चित्रकार, ऐसे बहुत से लोग वहां से बेघर हो जाते हैं, बेदखल हो जाते हैं। तो दखनी सल्तनतों का जो विनाश aurangzeb ने किया तो उसकी वजह से यहाँ से जो दखनी भाषा में ज्ञान निर्माण हो रहा था, रचनाएं रची जा रही थी, उन सब पे रोक लग गई और दखनी भाषा का एक ज्ञान भाषा के तौर पे जो जैसे नामो निशान मिट गया। तो दखनी भाषा के जो बहुत से विद्वान हैं वो इस वजह से भी aurangzeb की कड़ी निंदा करते हैं। मसलन कादरी मोहिबुद्दीन जोर साहब और मौलवी अब्दुल हक, ऐसे बहुत सारे विद्वान हैं जो कहते हैं कि इसने दखनी भाषा का और यहाँ की जो इस्लाम की संस्कृति थी उसका विनाश करने के लिए वो रिस्पॉन्सिबल रहा है। तो कहने का मतलब यह है कि औरंगजेब हर मुसलमान के लिए कोई आदर्श व्यक्ति नहीं था और नहीं है।
कहीं ना कहीं तक मुझे लगता है वोट बैंक पॉलिटिक्स है, जहां जो लोग शिवाजी को सपोर्ट करते हैं उनको लगता है कि उनको शिवाजी को सपोर्ट करने से या शिवाजी को एक पेग बनाने से हिंदुओं के वोट मिलेंगे, क्योंकि उनको हिंदुओं का हीरो माना जाता है और औरंगजेब को फिर एक उनके खिलाफ खलनायक माना जाता है। तो एक कम्युनल एंगल बन जाता है, जहां शिवाजी हो गए मराठा हिंदू और औरंगजेब हो गए वो मुस्लिम रूलर जिन्होंने शिवाजी की डिजाइन्स को खत्म करने की कोशिश की, शिवाजी ने मुगल को चैलेंज किया, तो शिवाजी की वो ग्रेटनेस हो गई। मुझे लगता है कि ये कहीं ना कहीं हम अच्छी तरह से उस हिस्ट्री को समझ नहीं पाए हैं, जहां पे शिवाजी भी एक इम्पोर्टेंट प्लेयर थे डेक्कन में, उनसे पहले मलिक अंबर भी रहे, तो काफी हद तक डेक्कन में कहीं ऐसे जनरल्स रहे हैं जिन्होंने मुगलों को चैलेंज करने की कोशिश की। मलिक अंबर ने जहांगीर को चैलेंज किया और जहांगीर एंड तक उनकी जिंदगी खत्म भी हो गई मलिक अंबर की, फिर भी जहांगीर उनको पकड़ नहीं पाए। मलिक अंबर ने गुरिल्ला वॉरफेयर काफी हद तक मराठाओं को सिखाया था, क्योंकि उनके अंडर काफी सारे मराठी स्पीकिंग वॉरियर्स थे जो गुरिल्ला वॉरफेयर करते थे। उनके अंडर ही शिवाजी के वो थे ग्रैंडफादर थे मालोजी भोसले, उसके बाद शाहजी भोसले भी उन्हीं के अंडर हुए। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं हम ये सारी हिस्ट्री भूल कर शिवाजी की एक हिस्ट्री को आइसोलेट कर कर देखते हैं, उनकी हिस्ट्री को कॉन्टेक्स्ट नहीं देते, जबकि अगर आप कॉन्टेक्स्ट देंगे तो शायद शिवाजी की हिस्ट्री और निखर कर आएगी। शिवाजी की बहुत ग्रेट थिंग्स है, जैसे उन्होंने गुरिल्ला वॉरफेयर का यूज किया, मुगल आर्मी को डिफीट करना बहुत मुश्किल था और शिवाजी ने गुरिल्ला वॉरफेयर को यूज करके ये किया, जैसे पहले मलिक अंबर ने किया था, तो उनकी अपने आप में ही ग्रेटनेस उसमें झलकती है। काफी स्मार्ट भी थे, उन्होंने काफी स्ट्रेटेजाइज भी किया, बट इससे औरंगजेब खराब हो गए इसका मान लेना भी खराब, ये खराब हिस्ट्री को दर्शाता है, क्योंकि औरंगजेब भी फिर एक शासक की तरह सोचते थे कि ये मेरा पहले यहाँ मेरा वर्चस्व था, कोई और वर्चस्व मेरा लेने की कोशिश कर रहा है, तो मैं फिर अपना वर्चस्व यहाँ कैसे बनाऊं। तो यहाँ दोनों शासकों की बात हो रही है, शिवाजी और औरंगजेब। कम्युनल एंगल जो है वो बाद में आया, अंग्रेजों से शुरू हुआ जहां औरंगजेब को कम्युनलाइज किया गया, और वही कम्युनल एंगल हम आज भी देखते हैं। और ये कम्युनल एंगल तब तक चलता रहेगा जब तक कि वोट बैंक पॉलिटिक्स नहीं खत्म होती, क्योंकि इन कम्युनल एंगल से जो काफी सारी पार्टीज हैं उनको फायदा।
देखो, औरंगजेब के इतिहासकार खुद शिवाजी महाराज को greatest constructive genius of medieval India मानते हैं। अगर मैं कोट कर दूं यदुनाथ सरकार को from his book called Alamgir, then he says Shivaji was the greatest constructive genius of the medieval India.
And then he also goes on to say that states fall, but the memory of true hero as king like Shivaji remains an imperishable historical legacy for the entire human race. अखंड मानव जाति के लिए जो एक लेगेसी है वो शिवाजी महाराज है, ऐसा औरंगजेब के इतिहासकार कहते हैं। ये क्यों कहते हैं? 350 साल बाद हम लोग जय जयकार करते हैं तो शिवाजी महाराज की पॉलिसी का करते हैं। शिवाजी महाराज स्त्रियों के तरफ कैसे देखते थे, शिवाजी महाराज किसानों के तरफ कैसे देखते थे, उसका जय जयकार करते हैं, ना कि औरंगजेब का जय जयकार करते हैं। 350 साल बाद यहाँ पे युग पुरुष कौन कहलाता है? यहाँ पे शिवाजी महाराज कहलाता है, ना कि औरंगजेब। तो ये तो सवाल ही नहीं पैदा होता शिवाजी महाराज ग्रेट या औरंगजेब ग्रेट है। महाराष्ट्र की राजनीति शिवाजी महाराज से ही प्रभावित होगी, ये तो डिफॉल्ट है। शिवाजी महाराज सिर्फ महाराष्ट्र के नहीं है, शिवाजी महाराज तो पूरे हिंदुस्तान के है। वो हिंदुस्तान के युग पुरुष है जिनका एक जो करिश्मा है वो पूरे दुनिया पे छाया हुआ है। तो ये तो गलत बात हुई कि औरंगजेब और शिवाजी में किस कारण से राजनीति प्रभावित हो जाए। जो लोग अभी भी औरंगजेब का नाम लेके जय जयकार करने की कोशिश कर रहे हैं, मैं कहूंगा कि शायद वो गलत साइड ले रहे हैं अभी, तो ये मैं यही कहना चाहूंगा।
हमने आपको पूरी राजनीति बताई, शिवाजी और औरंगजेब के बीच का संघर्ष बताया, लेकिन एक सवाल ये भी है कि औरंगजेब है कौन जो गाहे बगाहे उगाता है एक बला की तरह आज की राजनीति के दंगल में। तो पहले इस कंटेक्स्ट को भी समझ लेते हैं। आज के उज्बेकिस्तान का एक कबीलाई सरदार हुआ करता था ज़हीरुद्दीन। उसने 1526 में दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत की पहली जंग में हरा दिया और वहां से शुरू हुआ मुगल साम्राज्य, जिसे वॉरलॉर्ड की बात हमने कही, उसे हम बाबर के नाम से भी जानते हैं। लेकिन तथ्य एक ये भी है कि जिन्हें हम मुगल कहते हैं वो खुद को तैमूरिया कहते थे। खैर, मुगलों या तैमूरियाओं ने 16वीं और 19वीं सदी के बीच दक्षिणी एशिया के ज़्यादातर हिस्सों पर शासन किया। अब कहानी को फास्ट फॉरवर्ड करते हैं। बाबर के पोते का पोता था शाहजहां, जिसके नाम पर जामा मस्जिद, लाल किला और ताजमहल जैसे आर्किटेक्चर के करिश्मे हैं। और ये तोहमत भी कि इश्क का इतना भव्य मकबरा बनवाकर उसने गरीबों की मोहब्बत का मजाक उड़ाया। इसी शाहजहां का बेटा था औरंगजेब, सबसे विवादास्पद मुगल। हालांकि औरंगजेब और उनके दादा अकबर के बीच ये कॉम्पिटिशन रहता है कौन ज़्यादा विवादास्पद, लेकिन इस रेस में औरंगजेब आगे निकल ही जाता है। औरंगजेब को एक अच्छे सैनिक और रणनीतिकार के तौर पर कई इतिहासकार देखते हैं, एक विस्तारवादी के तौर पर जिसने अपनी आखिरी सांस तक अपने शासन की सीमाओं को फैलाया। लेकिन उसके हाथ खून भी लगा और यह भी कहा गया कि विस्तारवाद की अपनी सनक में उसने मुगलिया सल्तनत को इतना कमजोर कर दिया कि उसके खत्म होने के कुछ ही दशकों के भीतर ये बड़ा एम्पायर तहस नहस हो गया। और जिन छत्रपति शिवाजी को वो अपने तंज में पहाड़ी चूहा कहा करते थे, उन्हीं के वारिस दिल्ली आकर ये तय किया करते थे कि मुगलिया तख्त पर उनका कौन सा चुना हुआ प्यादा बैठेगा।
पर वो कहानी आगे की सदियों की है। फिलहाल aurangzeb की बात हो रही, जो एक भयानक गृह युद्ध के बाद तख्त पर बैठा था, भाइयों का कत्ल करवा के, पिता को मरते दम तक कैद में रख के। अलग अलग मिजान के इतिहासकार उसे अलग अलग नजरिए से देखते हैं। उसकी शौर्य गाथाओं पर भी किताबें और लेख मिल जाते हैं और उसकी क्रूरता और बर्बरता पर भी। मेडिवल इतिहास के प्रसिद्ध इतिहासकार इरफान हबीब कहते हैं, he is not everyone's cup of tea, certainly not mine. मिली जुली पिक्चर है। हमें उसकी क्रूरता के साथ ये भी याद रखना चाहिए कि उसके वक्त मुगल साम्राज्य केरल से लेकर पूर्वोत्तर तक फैला और इस वजह से कई लोग कहते हैं कि भारत को एक बड़े राजनीतिक साम्राज्य के तौर पर दुनिया में चीन्हा गया। पर बात यह भी होती है कि उसने भारत के अंदर की जो समन्वयवादी बहुलतावादी संस्कृति थी उस पर सबसे तेज प्रहार किया। और फिर तर्क ये भी आता है बकौल इरफान हबीब कि अगर इतिहास में क्रूरता की जांच करेंगे तो कौन बच पाएगा। क्रूरता के अलावा उस पर एक बड़ा आरोप यह लगता है कि aurangzeb ने हिंदुओं पर जुल्म करने का कोई मौका नहीं छोड़ा, सख्त शरिया कानून लागू किया, हिंदुओं पर जजिया टैक्स लगाए और मंदिर तोड़े। सोशल मीडिया पर तो यहां तक लिखा गया कि aurangzeb ने 46 लाख हिंदुओं को मारा। इन हत्याओं और मंदिरों को तोड़े जाने को लेकर अलग अलग कहीं कुछ पुष्ट, ज़्यादातर अपुष्ट संकेत मिलते हैं, खासतौर पर नंबर को लेकर। कई इतिहासकार ये भी ध्यान दिलाते हैं कि aurangzeb ने सिर्फ मंदिर तोड़े नहीं, कुछ एक जगह बनवाने में मदद भी की, मसलन चित्रकूट का बालाजी मंदिर। aurangzeb के 49 साल के राज में मुगल राज की सरहदें जहां तक गईं वहां तक कोई और मुगल फिर नहीं पहुंचा। लेकिन शासक को याद कैसे करें कि बस इतने से तय नहीं होता कि उसने ज़मीन कितनी कब्जाई, उसके शासन में लोग कितने पुरसुकून हैं, तरक्की कितनी हुई और तरक्की आखिरी आदमी तक कितनी पहुंची, ये भी चेक मार्क हैं। तो हम aurangzeb को कैसे याद करें, एक महान राजा की तरह या एक आतताई की तरह? इसके लिए हमने बात की मध्यकालीन इतिहास के जानकारों से।
किसी भी इतिहास में किसी भी घटना के दो पहलू होते हैं। एक चीज निर्विवाद सत्य है कि aurangzeb काफी बड़ा राजा होने के साथ साथ काफी बड़ा आतताई भी था। आतताई का मतलब यह है कि उसने अपनी प्रजा के एक पक्ष को, आखिरकार उसकी प्रजा में हिंदू भी थे, मुस्लिम भी थे और लोग भी थे, लेकिन मुस्लिम पक्ष को छोड़ के बाकी लोगों के प्रति वो बहुत उदार नहीं था। ये सभी इतिहासकार जानते हैं। मासरे आलमगीरी है, फतह आलमगीरी है, इनको अगर आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट से पढ़िए तो उसका जो ऑर्डर थे, उसके जो न्यायोचित आर्डर होना चाहिए था वो कतई नहीं था, बहुत एक तरफा था। तो इसमें कोई संदेह नहीं है कि हिंदुओं के प्रति औरंगजेब का शासनकाल बहुत मुश्किल साबित हुआ, चाहे उनके धर्मस्थलों को लेके बात हो, चाहे उनके जीवन को लेके जीने की बात हो, चाहे जजिया के इम्प्लीमेंटेशन। जजिया आप जानते हैं, जजिया का मतलब बड़ा सिंपल होता है कि जिंदा रहने के लिए आपको टैक्स देना होगा। आजकल जिसको गुंडा टैक्स आप कहते हैं ना कि 7 लाख रुपया शाम को पहुंचा दो नहीं जान खत्म, वो जजिया है। आप हर महीने, हर साल, हर 6 महीने में एक टैक्स दीजिए, तब आप जिंदा रहेंगे। तो इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है, इसमें कहीं कोई किसी तरह की गुंजाइश नहीं है ये इस बात की कि औरंगजेब कैसा शासक था। इस देश के शायद सबसे बड़े इतिहासकारों में नाम लिया जाएगा, 2-4 इतिहासकार, मैं 10-20 की बात नहीं कर रहा हूँ, 2-4 इतिहासकारों का नाम लिया जाएगा तो उसमें एक है सर जादूनाथ सरकार। सर जादूनाथ सरकार की औरंगजेब और उसके शासनकाल पर 4 वॉल्यूम में लिखा है उन्होंने। फतवाए आलमगीरी का अनुवाद किया है, वो फारसी के महापंडित थे या उर्दू के थे, अब अंग्रेजी, हिंदी, बंगला ये सब तो जानते ही थे, और उन्होंने सटीक वर्णन किया है और आज तक किसी ने उनके द्वारा लिखे गए इतिहास के ऊपर उंगली नहीं उठाई है। और स्पष्टतः सर जदुनाथ सरकार ने लिखा कि औरंगजेब न केवल बहुत क्रूर शासक साबित हुआ हिंदुओं के लिए, बल्कि औरंगजेब मुगल शासक, मुगल जो डायनेस्टी थी उनके ताबूत का आखिरी कील भी साबित हुआ।
मुझे लगता है कि हमें औरंगजेब को एक राजा की तरह ही देखना चाहिए। और राजा जो होते हैं उनकी कुछ अच्छी पॉलिसीज होती हैं और उनकी कुछ बुरी पॉलिसीज होती हैं। I think सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि हम हिस्ट्री में कोई महान नायक या एक खलनायक की खोज करते रहते हैं, जबकि हिस्ट्री में लोग हमारे आपके जैसे ही होते हैं, जो कभी कुछ अच्छा डिसीजन लेते हैं और कभी कुछ बुरा डिसीजन लेते हैं। औरंगजेब के काफी डिसीजन बुरे भी रहे और हमको ये पता है, जैसे उन्होंने केशव देव मंदिर को तोड़ा और उनके हिसाब से डिसीजन ये था कि वहां पर उनके जो भी एनिमीज थे उनको पनाह मिल रही थी, तो उन्होंने इसलिए तोड़ा। लेकिन क्या मंदिर को तोड़ना जायज था? शायद बिल्कुल भी नहीं जायज था। तो वो एक खराब डिसीजन हुआ। बट उनके कुछ अच्छे डिसीजन थे, जैसे कि उन्होंने महाकाल मंदिर को डोनेशन दी, उन्होंने देहरादून के गुरुद्वारे को डोनेशन दी, उन्होंने जैन मंदिरों को जो शत्रुंजय में है, गुवाहाटी वगैरह में है, बहुत सारी डोनेशन दी। तो उनके कुछ अच्छे डिसीजंस भी रहे, उनके कुछ खास खराब डिसीजंस भी रहे। जैसे री इम्पोजिशन ऑफ जिजिया को ले लीजिए आप, तो वो बहुत ही खराब डिसीजन था, पर उनके अच्छे डिसीजंस भी हैं। तो मुझे लगता है कि औरंगजेब को हम एक खलनायक या नायक ना देखकर एक शासक की तरह देखें, जहां हर शासक की तरह उनके काफी बुरे डिसीजंस भी रहे और काफी अच्छे डिसीजंस भी।
यह प्रश्न बड़ा सरल है, इसका जो उत्तर है बड़ा सरल है। यह जटिल तब बनता है जब कोई राजनीतिक लॉबी किसी एक अमुक लक्ष्य से सच को मोड़ने का, सच को तोड़ मरोड़ उसके साथ करने का प्रयास करती है। तो मैं एक तुलना करूंगा बहुत छोटी सी कि जब हम हिटलर के बारे में अध्ययन करते हैं, जब हम नाजीवाद और नाजी पार्टी के बारे में अध्ययन करते हैं, जब हम पाठ्यक्रम में बच्चों की पुस्तकों में जब उनके बारे में पढ़ते हैं, तो हम यह प्रश्न कभी नहीं पढ़ते और इस प्रकार से कभी चर्चा नहीं करते कि देखिए हिटलर का जो किचन गार्डन कैसा था, हिटलर किस प्रकार का भोजन करते थे, किस प्रकार का इत्र लगाते थे। और अगर आप इस प्रकार के प्रश्न प्रश्न पत्र में पूछें और किसी कक्षा के प्रश्न पत्र में किसी परीक्षा में ऐसा प्रश्न आए, तो अब लोगों को बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा कि यह थोड़ी सी एक बचकाना जो एक हरकत है जिससे कि सत्य को मोड़ने का प्रयास किया जा रहा है। इसी प्रकार से औरंगजेब को इतिहास कैसे जो स्मरण करे और रखे, ये बहुत ही आसान है, क्योंकि औरंगजेब ने जो एक तरह से कट्टरपंथी इस्लाम का जो आदेश होता है उससे मंदिरों को तोड़ा, बहुत सारे हिंदुओं को के प्रति जो उसकी नीतियां थी वो बहुत ही क्रूर थी और ऐसी ही थी जैसा और कोई आतताई जो कट्टरपंथी इस्लाम को पालन करने वाला हो, वैसे ही उसकी पॉलिसीज थी। और उसने इस प्रकार से ही पूरा अपना जो शासन काल है वह बिताया। मैं चूंकि मंदिरों का अध्ययन करता हूं तो मैं शायद ही एक कुछ ऐसा कोना भारत में है जहां पर मैं मंदिरों में जाता हूं और वहां पर उस मंदिर को एक बार कम से कम औरंगजेब अथवा उसकी सेनाओं ने ना खंडित किया हो।
जितना हमें समझ आया, वर्तमान की तरह इतिहास भी समझ आया कि सब कुछ ब्लैक एंड व्हाइट में नहीं है, ग्रे है बहुत हद तक, वर्तमान से ज़्यादा, क्योंकि हम तक पहुंचे आख्यान, घटनाएं और किस्से कई नज़रों से होकर आए, जिनकी नज़रों के अपने अपने आग्रह भी थे। इसीलिए किसी को भी इतिहास पर सोल अथॉरिटी मान लिया जाए ये बेमानी है। हमेशा तरफें रहेंगी, लेकिन ज़रूरी है कि हम इतिहास को बिना पक्ष पकड़े पढ़ें, समझें, और इसके लिए ज़रूरी है कि सारे संशयों को प्रस्तुत करें और फिर ईमानदारी से तथ्य खोजें। किसी शासक का पूरा तिया पाचा समझें, उसकी अपने ढंग से समीक्षा करें। पर उसके लिए आज लड़ना कितना सार्थक है, इस पर भी गंभीरता से विचार होना चाहिए। जो औरंगजेब का स्टेटस लगा रहे हैं महाराष्ट्र के अंदर, उन्हें याद रखना चाहिए कि महाराष्ट्र की सांस्कृतिक स्मृति और अस्मिता में औरंगजेब को किस तरह से देखा जाता है। जो chhatrapati shivaji maharaj के नाम पर लड़ रहे हैं, वो भी ये याद रखें कि छत्रपति एक ऐसा शासन चाहते थे जहां पर किसी भी किस्म की अराजकता ना हो। इतिहास का विषय है, विद्वानों की राय आपके सामने प्रस्तुत की। आखिरी में आपको तय करना है कि आपके लिए संघर्ष के मोर्चे कौन से होंगे। एक उन्नत राष्ट्र होगा जो विज्ञान में, ज्ञान में, अध्यात्म में दुनिया को लीड करे, जिसके यहाँ दरिद्रता ना हो वैचारिक और भौतिक स्तर पर, या फिर और विषय हैं जो ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। आज का लल्लनटॉप शो यहीं समाप्त होता है। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। शुभ रात्रि।